Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही सिंपल सी स्वादिष्ट सी खिचड़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसमें हमने पालक डाला हुआ है, जिसकी वजह से ये और भी हेल्दी हो गई है और खाने में तो स्वादिष्ट लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और झट से बन भी जाती है। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हमने चावल लिया है ढाई सौ ग्राम और ये हमने तूर दाल लिया है, यानी कि अरहर दाल आधी कटोरी है और आधी कटोरी हमने मसूर दाल लिया है, यानी कि लाल वाली दाल, और इन सबको अच्छे से धो लिया है और इन्हें अब हम कुकर में डालेंगे। तो अभी हम ये चावल को कुकर में डाल देते हैं। तो अभी हम दाल को डालेंगे। वैसे आप किसी भी दाल का यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हमने जो दाल डाला है वही आप डालें। केवल अरहर दाल या फिर केवल मसूर की दाल या फिर मिक्स दाल में भी आप इसे बना सकते हैं। बहुत अच्छी बनती है ये खिचड़ी। जो भी आपको दाल पसंद है उस दाल का आप इसमें यूज कर सकते हैं। दाल डालने के बाद हम इसमें यह पालक डालेंगे। दो बंडल हमने पालक लिया है और इसे अच्छे से धोकर बारीक काट लिया है। पालक को आप अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा रख सकते हैं। और ये हमने बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ली है, थोड़ी सी उसे डाल दिया है। और यहाँ पे हमने दो हरी मिर्च काट के रखा है, इसे भी डाल दिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और उसके बाद हमने ये अदरक लिया है, बारीक बारीक टुकड़ों में काटा हुआ, इसे भी डाल देते हैं। एक चम्मच है ये। और ये दो तीन बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां हैं, इसे भी डाल देते हैं। और अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक डालने के बाद हम इसमें आधी चम्मच हल्दी डाल देंगे। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। चार गिलास हमने इसमें पानी डाला है। पानी डालने के बाद हम इसे एक बार चला देंगे। उसके बाद इसे ढक्कन बंद कर कर एक सीटी आने तक पकाएंगे। तो अब गैस को ऑन कर देते हैं और एक सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकने देते हैं। एक सीटी आने के बाद हमने इसे खोलकर अच्छे से चला लिया है और अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हम एक पैन को गरम करेंगे और इसमें हम तेल डाल देंगे। सरसों का तेल डाले हैं, आप घी का भी यूज कर सकते हैं। इसे गर्म होने देते हैं। तेल गरम हो गया है, इसमें हम जीरा डाल देते हैं वन फोर टी स्पून और इसे चटकने देते हैं। उसके बाद ये हमने दो सूखी हुई लाल मिर्च ली है, इसे डाल देते हैं। और उसके बाद हमने ये दो चुटकी हींग लिया है, इसे भी डाल देते हैं और चला लेते हैं। अब ये हमारा तड़का रेडी है। अब हम इसे खिचड़ी में डालेंगे। तो अभी हम इसमें डाल देते हैं इसे। तड़का लगाने से ये और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगने लगती है। और इसे डालने के बाद अच्छे से एक बार चला लेंगे ताकि ये जो तड़का हमने डाला है वो अच्छे से पूरे खिचड़ी में मिक्स हो जाए।
उसके बाद ये हमारी खिचड़ी बिल्कुल बनके तैयार है। आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी आपको ये खाने में। तो सर्विंग प्लेट में निकालने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे। घी डालकर खाने से ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो ये स्वादिष्ट सी खिचड़ी अब बनकर तैयार है। आप इसे पापड़ के साथ, दही के साथ, चोखा के साथ या फिर चटनी अचार किसी के साथ भी खा सकते हैं। आपको बहुत पसंद आएगी। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक और कमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।